Myself Bharat Kumar Matoria, B K M, physics H O D at Resonance. जैसा कि आपको पता होगा कि आज के दिन आई I T J E E का एग्ज़ाम हुआ है, तो एडवांस के इस एग्ज़ाम में जो फिज़िक्स के पेपर में क्वेश्चन आए उसकी कुछ डिटेल्स फाइनली हम डिस्कस करेंगे कि पेपर किस तरह से रहा। और हम शुरुआत करते हैं पहले सवाल से। कुछ सॉल्यूशंस हैं जो रेजोनेंस की तरफ प्रोवाइड किए जा रहे हैं, तो जल्दी आप सारे सॉल्यूशन देख लेंगे और अपने आंसर चेक में। मैं जानता हूं कि आप में काफ़ी उत्सुकता है कि मेरे आंसर क्या हैं, हम भी खुद उत्सुक हैं। तो जैसे जैसे हमें क्वेश्चंस की डिटेल मिलती जा रही है, हम लगातार आपके लिए सॉल्यूशन तैयार करते जा रहे हैं। और ये है पहला क्वेश्चन, देखते हैं, ठीक है। तो ये एक फर्स्ट क्वेश्चन जो आया है, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव टॉपिक से आप मान सकते हैं इस फॉर्मूले को देख करके, और एक तरह से यूनिट डायमेंशन का सवाल है। तो इसके सॉल्यूशन में आपको अगर पहले से कोई जानकारी है तो आप डायरेक्टली इसका आंसर लिख सकते हैं। ये एस वेक्टर जो है तो पॉइंटिंग वेक्टर होता है, पॉइंटिंग वेक्टर इसका ये हमें बताता है कि स्पेस में किस रेट से per unit area energy flow कर रहा है, rate of flow of energy energy per unit area. Wave के अंदर ये फार्मूला इस्तेमाल होता है। अगर आप डायरेक्टली इसको जानते हो तो इसका यूनिट यहीं से ही लिख सकते हो, तो joule per second per metre square इसके यूनिट हो जाएगी। और उसके हिसाब से अगर आप देखेंगे तो जूल को आप लिख सकते हैं newton metre upon second metre square, और न्यूटन को आप लिख सकते हैं K G metre per second square. यहाँ से एक मीटर नीचे चला गया तो सेकेंड मीटर, तो यहाँ से इनडायरेक्टली आ गया K G upon second cube, so it becomes M T minus three, जो कि सी वाले ऑप्शन में आ रहा है। तो डायरेक्टली आप इस वेक्टर के बारे में पहले से जानते हैं तो आप कर सकते हैं। मैं ऐसा सोचता हूं कि शायद बहुत सारे बच्चे नहीं जानते होंगे। अल्टरनेटिव मेथड, जो दूसरा तरीका है इसको सॉल्व करने के लिए, वो कुछ सीधा सही है। हम कुछ जानते नहीं, हम तो सीधा इसी से करेंगे। ई क्रॉस बी, हमें तो डायमेंशन लिखना है तो सिर्फ डायमेंशन की बात करते हैं हम। तो यहाँ पर ऐसा कर लेते हैं कि मैं ऊपर नीचे आई से मल्टीप्लाई कर लेता हूँ। मैं यहाँ से वेक्टर हटा रहा हूँ, ई इंटू बी, ऊपर करंट से मल्टीप्लाई करूँगा तो नीचे करंट से मल्टीप्लाई हो जाएगा, ऐसा करने से म्यू नॉट इंटू आई जो मैं एम्पियर्स लॉ से जानता हूँ B into two pi r, तो मैं इस तरह से इसको आगे लिख लेता हूँ। आई को मैं लिख सकता हूँ क्यू अपॉन टी और इसको मैं लिख सकता हूँ B into two pi r. यहाँ से बी से बी कट जाएगा, क्यू इंटू ई फोर्स हो जाएगा और ये आर हो गया। तो एस के जो डायमेंशन होंगे, वो डायमेंशन की बात कर रहा हूँ मैं, तो एस के डायमेंशन क्यू इंटू ई हो गया फोर्स, और यहाँ नीचे आर आ गया और नीचे टी आ गया। फोर्स को आप लिख सकते हो mass into acceleration, mass into acceleration, acceleration को लिख सकते हो लेंथ यानी डिस्टेंस। तो मास के लिए तो एम ले लिया, एक बार फोर्स की डायमेंशन डायरेक्ट लिख लेते हैं M L T minus two, और आर के डायमेंशन हो गए एल, टी का डायमेंशन हो गया वन, तो एल से एल कट गया, तो यहाँ से आ गया एम, टी के डायमेंशन हो गए माइनस थ्री। तो एक तो डायरेक्ट बाय डेफिनेशन जानते हैं, दूसरा हमारे पास फार्मूला है, तो मैंने इसमें कुछ कुछ नहीं किया खास, ऊपर नीचे आई से मल्टीप्लाई कर दिया, mu naught into I Ampere's law से जानते हैं B into two pi r हो गया, आई को क्यू बाई टी लिख दिया, बी से बी काट दिया, क्यू इंटू ई फोर्स होता है हम जानते हैं, तो मैंने फोर्स लिख दिया यहाँ पे, तो फोर्स के डायमेंशन जानते हैं M L T minus two, R length में हो गया, टाइम टी में हो गया, तो फाइनली आंसर आ गया, तो सी is the answer. ठीक है, ये एक और है क्वेश्चन है जिसको हम कह सकते हैं कि आरबीडी टॉपिक से रिलेटेड है, और देखिए इसमें क्या दे रखा है। <clears throat> Question में हमें दे रखा है कि ये एक जो स्ट्रिंग दे रखी है ये भी, इस स्ट्रिंग की एक मैक्सिमम टेंशन है टू रूट टू डब्ल्यू के बराबर, इससे ज़्यादा इसकी टेंशन नहीं होनी चाहिए। तो हम इसके लिमिटिंग केस के लिए एक बार सॉल्व करेंगे। फिर हमें क्वेश्चन में दे रखा है कि जो रॉड है इसका वेट भी हमें डब्ल्यू दे रखा है, तो उसका वेट इसके सेंटर पे लगेगा, तो हम इसको यहाँ दिखा देते हैं। एक अल्फा डब्ल्यू का वेट हमने इस साइड्स में हैंग कर रखा है, तो इस अल्फा डब्ल्यू का वेट इधर लगा देंगे, अल्फा डब्ल्यू इस तरफ आ जाएगा। यहाँ से जो हिंज है, हिंज से लगने वाले फोर्स एन हॉरिजॉन्टल और एक एन वर्टिकल हिंज के रिएक्शन फोर्स लग जाएंगे, जो कि मैंने यहाँ पर दिखा दिए हैं। तो क्वेश्चन में ये पूछा है, ऑप्शंस दे रखे हैं, सही ऑप्शन हमें सेलेक्ट करना है। तो पहला ऑप्शन ये है कि string breaks when alpha is greater than this, तो हम इसकी लिमिटिंग केस के लिए अल्फा निकाल लेते हैं कि जब ये जस्ट टूटने वाला होगा तब क्या होगा। तो उसके लिए ये जो हमारा डायग्राम है इसके अंदर यहाँ पर एक टेंशन आ जाएगी टी। तो मैं क्या करता हूँ कि हिंज की रिएक्शन से मेरे को नहीं चाहिए, तो मैं इस हिंज के अबाउट टॉर्क इक्वेशन लगाएंगे, अप्लाइंग टॉर्क अबाउट हिंज।
hinge equal to zero, क्योंकि इक्विलिब्रियम में है। तो इस हिंज के अबाउट टॉर्क देखेंगे तो ये आ जाएगा W into L by two plus alpha W into L, और यहाँ की जो टेंशन है T, एक बार उसको T मान लेते हैं इसका। अच्छा, क्वेश्चन में एक इंफॉर्मेशन और दे रखी है कि A C is equal to C B. A C ये लेंथ है, इसको इन्होंने L और ये भी L, तो इससे ये पता लग गया कि थीटा की वैल्यू पैंतालीस डिग्री है। तो यहाँ से पैंतालीस डिग्री मिलने से हम इसका इस पॉइंट के अबाउट जब टॉर्क लिखेंगे तो T by root two, इसका जो कंपोनेंट आएगा F perpendicular into L, ये आ गया, L यहाँ से कट जाएगा, तो यहाँ से एक्सप्रेशन आ गया W by two plus alpha W is equal to T by root two. अब क्वेश्चन में हमें दिया है कि maximum tension two root two W है, तो यहाँ पर अल्फा की वैल्यू उसके करस्पॉन्डिंग क्या आएगी निकाल लेते हैं। For T is equal to two root two W, इस एक्सप्रेशन से हमें मिल जाएगा W by two plus alpha W is equal to two root two W divided by root two. Root two से रूट टू कट जाएगा, इधर आएगा तो यहाँ से अल्फा डब्ल्यू की वैल्यू आ जाएगी थ्री बाई टू डब्ल्यू, तो यहाँ से अल्फा की वैल्यू आ गई थ्री बाई टू। तो अल्फा थ्री बाई टू पर ये जस्ट टूटने की हालत में आ जाएगा। तो पहला ऑप्शन दे रखा है कि string breaks when alpha is greater than three by two, तो थ्री बाई टू पर जस्ट टूटने वाला है तो इसे ग्रेटर करने पे टूट जाएगा, तो इसलिए ये ऑप्शन सही हो गया। दूसरे ऑप्शन में हमें दे रखा है कि जब अल्फा की वैल्यू पॉइंट फाइव होगी तो टी की वैल्यू इतनी होगी, तो ये अल्फा यहाँ पे रख देंगे, तो अल्फा की वैल्यू पॉइंट फाइव का मतलब ये वन बाई टू, तो डब्ल्यू बाई टू यहाँ पर पुट कर दीजिए आप, W by two plus W by two is equal to T by root two, तो W by two plus W by two W हो गया, तो टी की वैल्यू आ गई रूट टू डब्ल्यू। तो लिखा है कि जब अल्फा की वैल्यू पॉइंट फाइव है तो टी की वैल्यू रूट टू डब्ल्यू होगी, ये बात भी सही हो गई। फिर लिखा है कि जब अल्फा की वैल्यू पॉइंट फाइव है तो हॉरिजॉन्टल फोर्स हिंज जो लगाएगा उसकी वैल्यू डब्ल्यू के बराबर होगी। अगर हॉरिजॉन्टल फोर्स हमें मालूम करना है तो ये इक्विलिब्रियम में है, तो इस पर नेट फोर्स भी जीरो होना चाहिए, नेट टॉर्क भी जीरो होना चाहिए। टॉर्क जीरो की इक्वेशन हम लगा चुके हैं, फोर्स हॉरिजॉन्टल में लगाएंगे तो N horizontal is equal to T cos forty five, जो कि टी बाई रूट टू है।
तो अल्फा की वैल्यू जब पॉइंट फाइव है तो टी की value root two W I, तो हॉरिजॉन्टल फोर्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, root two W divided by root two, तो यहाँ से root two root two cancel हो जाएगा, डब्ल्यू के बराबर आ गया। तो लिखा है कि जब अल्फा की वैल्यू पॉइंट फाइव होगी तो हॉरिजॉन्टल फोर्स की वैल्यू जो है, हिंज के फोर्स की वैल्यू डब्ल्यू के बराबर होगी, जो कि एकदम सही बात है, जिसलिए सी भी सही हो गया। फिर पूछा है कि वर्टिकल फोर्स जो हिंज ने लगाया है यहाँ पर, उसकी वैल्यू अल्फा पर डिपेंड नहीं करेगी, डिपेंड करेगी कि नहीं करेगी इसके लिए हमको सॉल्व करना पड़ेगा। वर्टिकल डायरेक्शन में फोर्स बैलेंस करेंगे तो vertical force N V plus T by root two जो ऊपर की तरफ लग रहा है vertical force is equal to W plus alpha W. अब टी बाय रूट टू की वैल्यू क्या है, यहां से उठा के रख सकते हैं, T by root two is equal to this, तो वो यहां पे रख देंगे हम। टी बाय रूट टू की value W by two plus alpha W is equal to W plus alpha W. तो ये अल्फा डब्ल्यू अल्फा डब्ल्यू से कट गया, तो वर्टिकल वाला फोर्स तो डब्ल्यू बाई टू आ गया। तो वर्टिकल फोर्स जो है <clears throat> alpha से इंडिपेंडेंट है, ये बात एकदम ठीक आ रही है, इसलिए ये हो गया। तो इस तरह से इस क्वेश्चन में हम देख रहे हैं कि force balance torque balance, simple सा क्वेश्चन है ये, और चारों आंसर इसके सही हो गए। Multiple correct answer type question में ये बात भी है कि माइनस टू मिल रहा है, अगर एक भी गलत लगा दिया आपने तो आपको माइनस मिलने वाला है। इस पेपर की मार्किंग स्कीम कुछ इस तरह की है, तो ठीक है, मेरे हिसाब से सबने सही कर दिया होगा। ठीक, ये क्वेश्चन ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स से है और सिंपल सा ही कैलकुलेटिव क्वेश्चन है, जिसमें कि आपको दो लेंस दिखाई दे रहे हैं, कॉनकेव और convex lens, converging diverging lens, जिनकी radius of curvature twenty twenty दे रखी है दोनों सरफेस की, और refractive index three by two इसका है और थ्री बाई टू इसका है। एक ऑब्जेक्ट है जो यहाँ रखा है इस लेंस से दस सेंटीमीटर पहले, इन दोनों लेंस के बीच की दूरी दस सेंटीमीटर दे रखी है। हमसे पूछा है कि ओवरऑल इस ऑब्जेक्ट का मैग्निफिकेशन क्या होगा, फाइंड the net magnification. तो हम ये जानते हैं कि जो नेट मैग्निफिकेशन होगा m, वो m one into M two होगा। इसने जो इमेज बनाई होगी उसका मैग्निफिकेशन, फिर इसने जो बनाई होगी उसका मैग्निफिकेशन, कुल मिला के आपको सॉल्व करना है दो बार, इसकी इमेज निकालनी है उसकी इमेज निकालनी। तो इसके लिए सबसे पहले फोकल लेंथ का कैलकुलेशन कर लेते हैं। तो फर्स्ट वाले लेंस के लिए one upon F F one, तो म्यू लेंस हो गया three by two minus one, one by twenty minus one upon minus twenty. तो इसको सॉल्व करने से आपको मिल जाता है ट्वेंटी।
तो एफ वन की वैल्यू आ गई प्लस ट्वेंटी। सिमिलरली इधर वाले लेंस के लिए सॉल्व करेंगे तो one by F two second वाले लेंस, वो भी three by two minus one, यहाँ पर one upon minus twenty minus one upon twenty, तो इसको सॉल्व करने से एफ टू की वैल्यू आ जाएगी माइनस ट्वेंटी। ठीक है, ये वैसे एक रिजल्ट जनरली बच्चे शायद याद रखते हो, जब दोनों रेडियस ऑफ कर्वेचर बराबर हो और इसका refractive index three by two हो तो जो रेडियस ऑफ कर्वेचर होती है उसके बराबर ही फोकल लेंथ आती है। इसका आर ट्वेंटी तो एफ ट्वेंटी देख लो, माइनस ट्वेंटी इसमें आ जाएगी, आ रही है। फिलहाल दोनों की फोकल लेंथ हमको मिल गई। अब इसने जो इमेज बनाया, यहाँ से जो रे जाएगी इसके इमेज हम पता करना चाहते हैं, तो हमारे पास लेंस का फार्मूला है u into F upon u plus F. इसकी इमेज को लोकेट करना चाहते हैं तो u इसके लिए हो जाएगा माइनस टेन, ये पीछे की तरफ है, और f की वैल्यू आप ट्वेंटी जानते हैं, तो यहाँ से आ जाएगा माइनस टेन प्लस ट्वेंटी। तो इसको सॉल्व करेंगे तो इसकी वैल्यू आ गई माइनस ट्वेंटी। माइनस ट्वेंटी हो गया, इसका मतलब ये जो रे आगे जाएंगी उसके लिए इमेज यहाँ बनेगी, फर्स्ट इमेज, और ऐसा समझ लीजिए जो रे इस पे पहुँचेंगे वो ऐसा लगेगा कि पीछे यहाँ से ट्वेंटी पीछे आ रहा है इमेज, तो यहाँ से थर्टी हो जाएगा फॉर सेकेंड इमेज। अब हम सेकेंड इमेज के लिए सॉल्व कर रहे हैं, तो सेकेंड इमेज के लिए देखेंगे तो v is equal to u into f upon u plus f, तो अब u की वैल्यू हो जाएगी माइनस थर्टी और f की वैल्यू माइनस ट्वेंटी है ही, तो यहाँ से minus thirty minus twenty minus six hundred और माइनस प्लस हो गया six hundred upon fifty minus sign के साथ, तो v की वैल्यू माइनस ट्वेल्व आ जाएगी। V की वैल्यू माइनस ट्वेल्व आ जाएगी, तो इसका मतलब ये है कि यहाँ से जो रे जाएंगी वो कुछ इस तरह से जाएंगी कि इसकी इमेज यहाँ पर ट्वेल्व पीछे दिखेगी, सेकेंड इमेज ट्वेल्व सेंटीमीटर पीछे आ गई। <clears throat> तो हमसे ये पूछा है कि मैग्निफिकेशन ओवरऑल कितना रहा, तो पहले वाली इमेज के करस्पॉन्डिंग मैग्निफिकेशन का फार्मूला हम जानते हैं, लेंस के केस में मैग्निफिकेशन का फार्मूला v by you होता है, तो एम वन, तो पहली वाली इमेज जो है v हमने कैलकुलेट किया यहाँ से, v की वैल्यू आई थी माइनस ट्वेंटी, तो यहाँ रखेंगे माइनस ट्वेंटी, और u की वैल्यू थी माइनस टेन, तो यहाँ से आ गया plus two. Similarly M two का कैलकुलेशन करेंगे इसी फार्मूले से, तो उसके लिए v की वैल्यू है माइनस ट्वेल्व और u की वैल्यू है माइनस थर्टी, माइनस थर्टी, तो यहाँ से इसकी वैल्यू आ जाएगी point four, तो टू एंड पॉइंट फोर, तो ओवरऑल मैग्निफिकेशन जो इसका आ जाएगा M two into point four यानी कि पॉइंट एट, जो कि ए ऑप्शन में दे रखा है। तो ये इसका आंसर हो गया। ज़्यादा कैलकुलेशन भी नहीं है, इजी है एकदम, बिल्कुल फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, मतलब मेरे हिसाब से अच्छे से हो जाना चाहिए आपसे, ठीक है। ये अल्टरनेटिंग करंट का क्वेश्चन है और बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है। यहाँ पर <clears throat> question में ये जो लिखा है हमारे लिए, ये रेटेड वोल्टेज नहीं है, ये थोड़ा सा करेक्शन है, मतलब एक्चुअली बच्चों से ही डिस्कशन किया है अभी। रेटेड की बजाय ये क्वेश्चन में पावर जो इस समय कंज्यूम हो रही है वो दे रखी है। एक्चुअली ये क्वेश्चन कुछ इस तरह से दिया है, एक कैपेसिटर है और एक बल्ब है, तो बल्ब को आप एक रजिस्टर से रिप्लेस कर सकते हैं और हमें एक ए सी सोर्स दे रखा है जिसका कि वोल्टेज आर एम एस voltage दो सौ दे रखा है और फ्रीक्वेंसी हमें पचास हर्ट्ज दे रखी है। तो यहाँ से <clears throat> जो कैलकुलेशन का पॉइंट आ रहा है, तो हमें ये पता करना है कि करंट और वोल्टेज के बीच में आपस में कितना एंगल है, फेज डिफरेंस पता करना है एक तरह से। और दूसरा हमको ये मालूम करना है कि कैपेसिटेंस की वैल्यू क्या है। जानकारी क्या दे रखी है क्वेश्चन में, जानकारी ये दे रखी है कि ये जो रेजिस्टेंस है इसके अक्रॉस वोल्टेज यानी आर एम एस वोल्टेज की बात कर रहे हैं, ये हंड्रेड के बराबर है और इसके द्वारा कंज्यूम पावर की वैल्यू हमको पाँच सौ वाट दे रखी है, ठीक है। तो सबसे पहले तो जब रेजिस्टेंस के अक्रॉस वोल्टेज ही दे रखा है और पावर कंज्यूम भी दे रखा है, तो हमारे पास फार्मूला होता है P is equal to V R M S का स्क्वायर अपॉन are. Sir इसके अक्रॉस ही जो वोल्टेज हमें दे रखा है, तो हो गया हंड्रेड का square upon R is equal to five hundred. तो यहाँ से आर की वैल्यू आ गई hundred into hundred divided by five hundred, तो ट्वेंटी ओम आ गई। तो हमें पता लग गया कि जो रेजिस्टेंस है ये ट्वेंटी ओम है। इसके अलावा हमारे पास पावर का फार्मूला होता है V into I. Simple resistance के अक्रॉस वोल्टेज और उसके अंदर करंट है, तो यहाँ से पावर है फाइव हंड्रेड और वोल्टेज इसका हंड्रेड, तो I R M S की वैल्यू हो गई five, R M S current आ गया फाइव एम्पियर। तो फाइव एम्पियर का करंट इसमें आ रहा है टोटल, अब हमको कैपेसिटर पता करना है और कैपेसिटेंस की वैल्यू निकालनी है, इसके अलावा फेज डिफरेंस निकालना है। फेजर डायग्राम बना देते हैं। फेजर डायग्राम हम जानते हैं कि इस तरह से हम रिप्रेजेंट करेंगे I R M S into R. Capacitor के अक्रॉस आने वाले पोटेंशियल डिफरेंस को अपन I R M S into X C, और जो रिजल्टेंट पोटेंशियल डिफरेंस है उसको हम इस तरह से दिखाएंगे जो कि सोर्स का है। तो सोर्स का आर एम एस वैल्यू हमको दे रखा है two hundred, I R M S into R की वैल्यू हमको दे रखी है हंड्रेड। करंट जो होता है इसी के साथ सेम फेज में रहता है, जो रेजिस्टेंस के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस है उसी के साथ सेम फेज में रहता है। तो यहाँ पर फेज डिफरेंस जो हमको चाहिए वो वैल्यू यहाँ से आ जाएगी फाइव। तो इस डायग्राम में आप देख रहे हैं तो cos phi is equal to R by ये वाला वेक्टर डिवाइडेड बाय ये वाला वेक्टर, तो ये हो जाएगा हंड्रेड बाय टू हंड्रेड जो कि वन बाय टू हो गया। तो फेज डिफरेंस की वैल्यू आ गई सिक्सटी डिग्री। यानी हम कह सकते हैं कि जो सर्किट में करंट जा रहा है और जो इस सिस्टम के अक्रॉस टोटल पोटेंशियल डिफरेंस है उनमें आपस में सिक्सटी डिग्री का डिफरेंस है। यानी करंट जा रहा है टोटल जिसकी वैल्यू है फाइव एम्पियर और वोल्टेज जो है वो इससे सिक्सटी डिग्री पीछे है टू हंड्रेड वोल्ट। तो एक आंसर तो हमको मिल गया। दूसरा कैलकुलेशन हमको करना है कि कैपेसिटेंस की वैल्यू क्या होगी। तो कैपेसिटेंस की वैल्यू निकालना चाहते हो आप, आपको ये सिक्सटी डिग्री मिल गया। तो यहाँ से इस डायग्राम से साफ साफ दिख रहा है कि two hundred sine sixty is equal to this. इस ट्रायंगल में आप ऐसा कर सकते हैं, टू हंड्रेड साइन सिक्सटी यह है टू हंड्रेड एंगल सिक्सटी degree बराबर I R M S into X C. तो I R M S की वैल्यू फाइव है, एक्स सी हमको मिल जाएगा यहाँ से two hundred into root three by two. तो रूट थ्री बाई टू से हंड्रेड हो गया, हंड्रेड रूट थ्री फाइव से डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी रूट थ्री आ गया एक्स सी की वैल्यू, यानी कि X C is equal to twenty root three. X C हो जाता है one upon omega C which is equal to twenty root three, और ओमेगा होता है टू पाई एफ, एफ की वैल्यू हमको दे रखी है फिफ्टी, सी हमें कैलकुलेट करना है, तो ये हो गया ट्वेंटी रूट थ्री। इसको इधर लेके जाएंगे तो ये हो गया हंड्रेड, तो इसको सी को उधर ले जाते हैं, उसको इधर ले आते हैं, तो सी की वैल्यू हमारे पास इस तरह से हो जाएगी, C is equal to one upon two thousand pi root three.
two thousand into pi root three. Students ने बातचीत में बताया कि इसमें एक डेटा दिया हुआ था कि पाई रूट थ्री जो आ रहा है उसको आप अप्रोक्सीमेटली फाइव ले लेना। ये गिवन डेटा है, pi root three is equal to five. अगर ये बात मान लेते हैं तो फिर हमारा answer one upon two thousand into five हो गया। तो एक तरह से सी की वैल्यू आ जाएगी ten thousand, C is equal to one upon ten thousand. तो ten to the power minus four हो गए, यानी ऊपर ले जाएंगे तो ten to the power minus four, इसको हम लिख सकते हैं हंड्रेड माइक्रोफेराड। तो कैपेसिटेंस की वैल्यू होगी हंड्रेड माइक्रोफेराड और वोल्टेज जो है करंट से सिक्सटी डिग्री पीछे होगा। तो इसमें से ए वाला ऑप्शन सही ऑप्शन है। तो इस तरह से इसका आंसर आ गया। थोड़ा सा कैलकुलेटिव बोल सकते हैं हम, बाकी बिल्कुल सीधा ही है। जो ये इस तरह का डायग्राम बना सकता है उसके लिए तो आसान ही है एकदम। ठीक है, ये तो क्वेश्चन की जो स्टूडेंट से थोड़ा बहुत इसमें आ, जो मेमोरी बेस्ड हमने लिया है अभी, तो ऐसे कुछ फैक्टर हैं जैसे कि ये चीज़ दे रखी है, जहाँ तक मुझे मालूम नहीं, बच्चे जैसे बता रहे हैं ऐसा मैं मान रहा हूँ। ठीक है, और ये जो पावर है वो रेटेड के बजाय इसके द्वारा कंज्यूम पावर है जो सर्किट में दे रखी। ठीक है, ये जो अगला क्वेश्चन है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का क्वेश्चन है और इक्विपोटेंशियल सरफेस लोकेट करने के लिए कहा गया है। क्वेश्चन में ये पूछा है कि जो इक्विपोटेंशियल सरफेस होगी उसका सेंटर, इन्होंने पहले से ही स्पेसिफाई किया है कि जो इक्विपोटेंशियल सरफेस होगी उसका कोई रेडियस है, उसका कोई सेंटर, एक सर्कल होगा। तो उस इक्विपोटेंशियल सरफेस की रेडियस क्या होगी और उसका सेंटर क्या होगा, और पोटेंशियल क्या चाहिए, zero. Equipotential surface with zero potential. तो दो चार्ज दे रखे हैं हमें, एक चार्ज दो दे रखा है वो है माइनस क्यू, यहाँ पर एक माइनस क्यू चार्ज दे रखा है और एक और चार्ज दे रखा है क्यू बाय रूट थ्री। इस तरह से एक का कोऑर्डिनेट जीरो कॉमा जीरो है और एक का कोऑर्डिनेट टू कॉमा जीरो है। उसकी वजह से स्पेस में किसी पॉइंट पर पोटेंशियल जीरो है, वो ऐसे पॉइंट का इक्वेशन चाहिए, माने ऐसा इक्विपोटेंशियल सरफेस का कर्व का जो भी इक्वेशन बनेगा वो हमें निकालना है। मान लेते हैं कि वो पॉइंट कोई है जहाँ का पोटेंशियल हम निकालना चाहते हैं, उसके कोऑर्डिनेट है एच कॉमा के। तो इस पॉइंट पर जो पोटेंशियल होगा इस इस चार्ज की वजह से और इस चार्ज दोनों की वजह से लिखेंगे तो potential due to charge one and potential due to charge two equal to zero, क्योंकि हम जीरो पोटेंशियल की सरफेस ढूंढना चाहते हैं। तो इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट है एच कॉमा के और इसके कोऑर्डिनेट है जीरो कॉमा जीरो। तो यहाँ से इसकी वजह से लिखेंगे k minus q upon under root of h square plus k square, k q by r, potential का फार्मूला होता है।
क्यू साइन के साथ रखा जाएगा, ये आ गया। दूसरे की वजह से देखेंगे तो ये वाला चार्ज है क्यू बाय रूट थ्री, इसकी वजह से h comma के पर पोटेंशियल निकालना है, तो इसके कोऑर्डिनेट हमें दे रखे हैं टू कॉमा जीरो, तो two comma zero Q by root three charge के लोकेशन है और h comma के कोई हमने जनरल पॉइंट मान लिया है, तो उसके ऊपर पोटेंशियल लिखेंगे तो के क्यू बाय डिस्टेंस ये वाला, तो ये हो जाएगा h minus two का स्क्वायर प्लस के का स्क्वायर का रूट। टोटल पोटेंशियल जीरो के बराबर कर दिया हमने, इस माइनस वाले को उस तरफ लेके गए और के क्यू न्यूमरेटर से काट दिया, तो ये वाला एक्सप्रेशन में वन बाय रूट थ्री इधर आ गया, दोनों तरफ स्क्वायर कर दिया और इसको इस तरफ ले गए और उसको उस तरफ ले गए, तो इसको इस तरफ लेके आएंगे तो ये आ जाएगा h square plus k square, इसको उस तरफ लेके जाएंगे तो ये three times h minus two का square plus three time k square. इस h minus two के स्क्वायर को हमने ओपन कर लिया, तो ओपन करने से ये आ गया थ्री एच स्क्वायर और four into three twelve minus twelve h और प्लस थ्री के स्क्वायर। इसको उस साइड लेके गए तो ऐसा एक्सप्रेशन आ गया two h square plus two k square minus twelve h plus twelve equal to zero. यहाँ से टू से इसको काट दिया तो ये k square plus h square minus six h plus six is equal to zero. हम इसको एच स्क्वायर वाली टर्म को होल स्क्वायर में कन्वर्ट कर लेते हैं, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर बनाने के लिए इसमें थ्री का स्क्वायर बना रहे हैं, तो h square minus six h plus nine, अपनी तरफ से नाइन ऐड किया है, तो इस साइड में माइनस नाइन सब्ट्रैक्ट भी कर दिया, तो ये वाला टर्म जो है एच माइनस थ्री का स्क्वायर बन गया, ये के स्क्वायर की जगह के स्क्वायर आ गया, six minus nine is equal to minus three, उसको उस तरफ ले गए जीरो वाली साइड में तो थ्री हो गया। ये फाइनल इक्वेशन आ गई हमारे पास, ये ऐसे कर्व की इक्वेशन आ गई, ऐसे कोऑर्डिनेट्स मिल गए हमें जहां जहां पोटेंशियल जीरो है। तो ये इक्वेशन ऑफ लोकस कह सकते हैं हम इसको। हम मैथमेटिक्स के थ्रू जानते हैं कि हमारे पास एक सर्कल की इक्वेशन होती है x minus ए का square plus y minus b का square equal to r square. इस इक्वेशन से कंपेयर करेंगे जिसमें से सेंटर के कोऑर्डिनेट ए कॉमा बी होते हैं और रेडियस are होती है। जब इसको कंपेयर करेंगे तो यहाँ से ए की वैल्यू थ्री आ जाएगी और बी की वैल्यू जीरो आ जाएगी और रेडियस की वैल्यू रूट थ्री आएगी। तो इसको जब हम यहाँ पे ड्रॉ करेंगे तो हमें पता लगा कि सर्कल का सेंटर का एक्स कोऑर्डिनेट थ्री है और वाई कोऑर्डिनेट तो जीरो है सेंटर का, और इसकी रेडियस रूट थ्री है। तो इसके जस्ट इस साइड में एक सेंटर वाला पॉइंट मिल गया और इसकी रेडियस रूट थ्री के बराबर है, ये पॉइंट टू है, रूट थ्री वन से ज़्यादा होता है तो ये पॉइंट थोड़ा इधर जाएगा। तो ऐसा करके, क्योंकि सर्कल है इस प्लेन में हमने ढूंढा है, प्रैक्टिकली और ढूंढेंगे तो थ्री डी में मिलेगा कोई स्फेरिकल, पर इन्होंने इसी प्लेन में ढूंढने के लिए लिखा है। तो उसके हिसाब से जो हमारा आंसर है सेंटर के कोऑर्डिनेट्स और रेडियस ए ऑप्शन में मिल रहे हैं, तो इसलिए ए इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है।